उच्जान में बढ़नगर के एक यूवा किसान द्वारा किसान बिल के विरोध में हाथों में तरंगा लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है यह यूवा को महाकाल मंदे से पैदल चल कर कोठी महल होते हुए सांसर के घर खुद घेराव करने पहुचा है खास बात यह है कि इसे यूवाग ने अपने शरी पर सरकार के विरोध में तक्तियान लगा रखी है देश भर में किसान बिल को लेकर विरोध प्रदर्शन जारी है कई बड़ी किसान संस्थाय केंद सरकार के इस बिल का विरोध कर रही है हाला कि मदपदेश के उज्जेन जिले में इसका असर कम ही देखने को मिला है लेकिन बड़नगर के युवग अकलेश थाकर आज उज्जेन पहुचे है महांकाल मंदिर से अपने हाथों में तिरंगा लेकर कोठी भवन होते वे सानसत अनिफिरोजिया के घर का घेराओं करने के लिए अकेले पहुचे है वहीं अकिलेश थाकर ने जानकरे देटे बताया कि देश भर में किसानों द्वारा किसानविल का विरोध किया जाया है किसानों से अप्पील की गई थी कि यहीं 13 दिसम्बर तक सरकार किसानों की मांगों को नहीं मानती है तो 14 दिसम्बर को सांसत के घरों का घीराव किया जाएगा ऐसे में बढ़नगण शेत्र में अकलेश धाकर, अकेरे हाथों में तिरंगा लेकर सांसत के घरों का घीराव करने के लिए पहुचे हैं इतना ही नहीं अकलेक श्यादों ने अपने शरीर पर सरकार के खिलाफ तक्तिया भी लगा रखी हैं कि यह तो 14 तारिक के दिन पुरे देज़ भर में किसान अपने अपने शेत्र में संसत के बंगले का घेराओ करेंगे तो उसी तारतम्य में आज यहां उज्जेन आया हूं मैं बढणागर का रहना वाला हूं बढणागर विधान सबाए मेरी और उज्जेन लोकसबा लगती है तो इस नाते में उज्जेन आया हूं और यहां पर जो हमारे सांसत है अनिल जी फिरोजया भरती जनता पार्टी से उनके बंगले का घेराओ करने आया हूं किसानों के समर्दन में और सरकार के विरोध में यह तिरंगा यह तिरंगा ही हमारी एक पहचान है इस तिरंगे की शत्र चाया के नीचे रहे के हमारे उपर जो भी अत्याचार होंगे हम उस अत्याचार का प्रतिकार करेंगे जी मैं महांकाल मंदिर से पेदल आ रहा हूं जी मेरा नाम अखलेज दाकड़े वोईज ऑफ राइट्स के लिए उज्जयान से विरेंद्र शर्मा की रिपोर्ट